पूरे घटना करम को विस्तार से बताया है उन्होंने ब्लॉग में लिखा है कि मिस्त्री से ना तो कोई एक्स्प्लेनेशन मांगा गया और ना ही उनको अपनी बात रखने का मौका दिया गया कुमार ने ब्लॉक से ये भी जानकरी दी है कि 24 अक्टूबर 2016 को साइरस मिस्त्री ने अपनी पत्नी रोहिका को ये मेसेज भेजा था कि मुझे टाटा संस बोर्ट मीटिंग में नौकरी से बर्खास्त कर दिया जाएगा साइरस को उस दिन दो बजे इस मीटिंग को अटेंग करना था कुमार ने आगे ये भी लिखा है कि सार्वजनिक तोर पर मिस्त्री को अपमानित करना ठीक नहीं था उन्होंने ये भी कहा कि इस तरह अचानक उन्हें निकालने के बजाए बोर्ट चाहता तो इंतजार कर सकता था